Breakup के बाद कौन सी चीज़ें आपको करनी है, कौन सी नहीं करनी है, आपको ध्यान से इस वीडियो को सुनना चाहिए ताकि आप गलती ना करें। Hello friends, love tips YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। पहले ये जान लेते हैं कि आपको क्या करना है। नंबर तीन पे आपको सोशल मीडिया पे उनको अनफॉलो कर देना है। कुछ फ़ोटोग्राफ्स अगर आपके पास है तो वो डिलीट कर देना है और जला देना है। ये सबसे पहले आपको काम करना है breakup के बाद। आप श्योर हो चुके हैं कि अब उनके साथ रहना ही नहीं है तो ये चीज़ करनी है ताकि बार बार वो सामने ना आए और आपको मेंटली डिस्टर्बेंस ना हो। नंबर दो पे खुद को बिज़ी बना देना है। देखिए, ये भी एक अच्छा तरीका है। जैसा कहते हैं कि खाली दिमाग शैतान का घर, वैसा ही आपको बुरे बुरे ख्याल आते रहेंगे, आपको कुछ कुछ भी करने की इच्छा जगेगी कि ऐसा बोल दूँ, ऐसा कह दूँ, लेकिन खुद को बिज़ी रखेंगे। बिज़ी रखने के तरीके क्या है? अपने शौक़ को सामने लाए। कोई म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट बजाना चाहते हैं, कोई स्पोर्ट में आगे बढ़ना चाहते हैं, कोई करियर में कुछ काम करना चाहते हैं, तो वहाँ पे जाए, अपने दोस्तों के साथ चिल करिए, अपने दोस्तों के साथ घूमने जाए, या तो फिर जो ऐसा दोस्त है जो ज़्यादा स्पिरिचुअलिटी की ओर है, कोई आश्रम में जाना, कोई ऐसी जगह जाना जहाँ पे मेडिटेशन होता हो, तो उनके साथ जुड़िए। वो कौ, कौन सी जगह जाता है वो ज़्यादा मायने नहीं है, लेकिन आपको उससे शांति मिलेगी, तो इससे आप बिज़ी रहेंगे। नंबर एक पे आसपास के लोगों का सपोर्ट लीजिए, जैसे फैमिली हो गई, फ्रेंड्स हो गए, कोई थेरापिस्ट भी हो सकता है, कोई ऐसा इंसान भी हो सकता है जो आपके स्टाफ में हो, आपसे नीचे के पद पे हो, लेकिन वो आपके सपोर्ट सिस्टम की तरह काम कर सकता है। सपोर्ट सिस्टम यानी क्या, जो आपकी बातें सारी सुने, समझे और आपको सही सलाह दे। ऐसा नहीं कि वो गलत आप गलत, सही सलाह दे। तो ये तीन चीज़ें आपको करनी है breakup के बाद। अब मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी चीज़ें आपको नहीं करनी है। नंबर दो पे उनको सामने जाके गाली गलौज करना या कुछ भी बिहेव करना, ये नहीं करना है। कुछ लोग होते हैं breakup के बाद उतने गुस्से में आ जाते हैं कि तूने मुझे ना कहा ही कैसे, तो उनके घर पे जाकर गाली बोलना या उनको कहीं पे बुलाकर, कुछ लोग तो थप्पड़ भी मारते हैं या मारा मारी करते हैं, गाली गलौज करते हैं, कुछ भी व्यवहार करते हैं। ऐसा मत करिए। ऐसा मैं क्यों नहीं करने को बोल रहा, देखिए इससे बात का बतंगड़ बन जाएगा, कुछ भी हो सकता है उससे। आपको मारने के बाद ही उनसे दूर तो रहना ही है, आपको गुस्सा निकालना है तो कहीं और निकाल लेना। ये सही समय और सही इंसान पे इस तरह का गुस्सा निकालने का तरीका नहीं है।
नंबर एक पे आपको उनका ध्यान अब नहीं रखना है। मतलब क्या? मतलब कुछ लोग होते हैं जो breakup के बाद छिप छिप के कुछ दूसरे आईडी से उनको फॉलो करते हैं और उनको ये फ़ोटोग्राफ्स देखते रहते हैं, वो किसी तीसरे के साथ रिश्ता बनाया है या नहीं, कोई आ गया है नहीं रिश्ते में, उसके बाद भी वो गुस्सा होते रहेंगे। तो क्यों उनको फॉलो करना है? अब बात ख़त्म हो गई तो उसके बाद क्या है, हमें क्या लेना देना, हमें अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। इस तरह से आपको सोचना होगा breakup के बाद। तो breakup के बाद ये दो गलती कभी ना करें कि उनको गाली गलौज करना या तो चुपके चुपके उनको फॉलो करना। लेकिन जो पहले तीन चीज़ें बताई वो करनी है आपको। अपने आप को बिज़ी रखना है, उनको अनफॉलो कर देना है, उनके फ़ोटोग्राफ्स जला देने हैं, उनके साथ आपको कभी भी गलत व्यवहार नहीं करना है। तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि breakup आपका हुआ है या नहीं। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों फ्रेंड, वीडियो को देख रहे हैं सारे जी बी एफ रांझा मजनू लैला जो भी हो, वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई भी सवाल है सुझाव कमेंट बॉक्स बताना ना भूलिए। Thank you दोस्तों, नो बेटर लिव बेटर।